छठ महापर्व में आज नहाय खाय है। सब्जी और फल की खरीदारी शुरू हो गई है। छठ पूजा में इस्तेमाल किए जाने मिट्टी के चूल्हे, बांस का सूप और दौरा की काफ़ी मांग है। पिछले साल की तुलना में इस बार सब्जी और फल के दामों में 15 से 20 प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। पटना में सेब की एक पेटी की कीमत 2000 पार कर गई है। अमरूद 800 की एक पेटी मिल रही है। वहीं भागलपुर, गया और मुजफ्फरपुर में भी फलों और सब्जियों के दाम में बढ़ोतरी हुई है। बाजार समिति में 50 ट्रक सेब, 70 ट्रक केला, 40 ट्रक संतरा, 40 ट्रक अमरूद, 30 ट्रक अनार, 20 ट्रक गन्ना, 50 ट्रक नारियल मंडी पहुंच चुके हैं। 50 से अधिक छोटे वाहनों में सिंघारा, सुथनी, हल्दी, मूली और जंगली फल आए हैं। छठ पूजा के लिए पीतल के बर्तन को शुभ माना जाता है। छठ व्रत में शुद्धता का पूरा ख्याल रखा जाता है। इस वजह से पीतल के बर्तनों का इस्तेमाल भी किया जाता है। पटना के ठाकुरबाड़ी रोड स्थित दुकानदार नीरज प्रसाद अग्रवाल ने बताया कि पीतल के सूप, पंजाबी थाल, लोहे का चूल्हा, पीतल की बाल्टी का विशेष रूप से काफ़ी डिमांड है। पिछले साल के मुकाबले सभी चीज़ों की कीमत पचास रुपये अधिक बढ़ी है। मिट्टी के चूल्हे और आम की लकड़ी को शुद्ध माना जाता है। इसी चूल्हे पर खरना के दिन छठी मैया के लिए खीर बनाया जाता है, जो प्रसाद के रूप में भी चढ़ाया जाता है। साथ में पूड़ी या फिर रोटी जो पूर्वजों के द्वारा चढ़ाया जाता है, उसी हिसाब से बनाया जाता है। इसके बाद इसी मिट्टी के चूल्हे पर दूसरे दिन ठेकुआ सहित अन्य प्रसाद बनता है। छठ महापर्व पहले दिन नहाय खाए को पूजा के बाद प्रसाद के रूप में कद्दू भात खाने की परंपरा है। इसके साथ साग और कई तरह का बचका भी छाना जाता है। छठ पर्व पर सब्जियों की मांग काफ़ी बढ़ जाती है। पटना में पिछले साल की तुलना में इस, इस बार सब्जियों की कीमत में 50 से 20 प्रतिशत तक बढ़ोतरी हुई है।